Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to social school. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Mandal implemented. Mandal implemented what? तो देखो यहाँ पे मंडल क्या है, इंप्लीमेंटेड क्या है, mandal commission क्या है, रिकमेंडेशन क्या रही, वो सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। पहले एक बार कनेक्ट कर लेते हैं टॉपिक को। पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? पिछले वीडियो में हमने समझा था कि किस तरह से अगर बात की जाए नाइनटीन नाइंटीज़ की, तो ये जो टाइम पीरियड रहा recent development in Indian politics, तो Indian Politics में जो डेवलपमेंट हो रहा था उस टाइम पीरियड में कहीं ना कहीं क्या हुआ, मतलब ब्रॉडली अगर समझा जाए तो उस टाइम पीरियड में कहीं ना कहीं ये हुआ कि बहुत सारे फैक्टर्स, बहुत सारे डेवलपमेंट्स हो रहे थे। तो जैसे एक, एक डेवलपमेंट जो हमने देखा तो कोलिजन गवर्नमेंट का राइज। दूसरा डेवलपमेंट जो है वो यही है कि ओबीसी जो है, अदर बैकवर्ड क्लासेस जो है वो पॉलिटिकली राइज कर रही थी। तो उनका पॉलिटिकल राइज जो है mandal commission की रिकमेंडेशन और उसके इंप्लीमेंटेशन पे बहुत कुछ डिपेंड करता है। तो mandal commission क्या था, रिकमेंडेशन क्या थी, क्या किस तरह से पॉलिटिकल राइज होता है, वो सारी चीजें हम इस वीडियो में जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। समझ में आया टॉपिक क्या है? फाइन। इस चैप्टर के नोट्स, कब कौन सा सेशन आना है, ये सारी अपडेट्स आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलती रहेगी। तो please do join the Telegram channel, Telegram channel जरूर से ज्वाइन करें। साथ ही साथ, साथ ही साथ एक और इंपॉर्टेंट चीज क्या है, एक और इंपॉर्टेंट चीज अगली जो है वो ये है कि Unacademy ऐप जरूर से डाउनलोड कीजिए, क्योंकि इस ऐप पर आपको बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे। जैसे नोट्स आप पीडीएफ के फॉर्म में फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं, लाइव रियल टाइम इंटरेक्शन होता है, स्पेशल क्लास होती है जहां पे आप अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं, स्कॉलरशिप एग्जाम होती है, पोल्स वगैरह होते हैं, और इन सारे फीचर्स को आप एंजॉय कर सकते हैं free of cost using the code D I G R A J Digraj. ठीक है, तो please do download the Unacademy app. अब अगली चीज जो है, अब अगली चीज क्या है यहाँ पे कि Mandal Implemented की अगर हम बात करें तो जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हो रहे थे उसी के साथ साथ में आपको बैकवर्ड क्लासेस का राइज भी देखने को मिलेगा। पॉलिटिकल डेवलपमेंट क्या हो रहे थे इस टाइम पीरियड में, तो जैसे आप देखेंगे कि कांग्रेस का डिक्लाइन हो गया था, रीजनल पार्टीज Emerge हो रही थी। फाइन। अब वो जो रीजनल पार्टीज Emerge हो रही थी तो लेट नाइनटीन एटीज में अगर आप जिसे देखोगे तो जनता दल बनता है एक। अब ये जनता दल पता है क्या है, तो 1988 में जो वीपी सिंह थे, वीपी सिंह की लीडरशिप के अंडर में जो कह सकते हैं कि कुछ रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज थी, वो सारी रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज एक साथ आती है। जयप्रकाश नारायण की बर्थ एनिवर्सरी के दिन एक साथ ये निर्णय लेते हैं कि पहले क्या थी, देखो जनता पार्टी बनी थी जो 1977 में चुनाव जीती थी, लेकिन वो जनता पार्टी बाद में क्या होती है, उस जनता पार्टी में से आप देखोगे तो भारतीय जनता पार्टी अलग बाहर निकल के आ जाती है, उस जनता पार्टी में से आप जैसे देखोगे तो क्या है, चौधरी चरण सिंह अलग निकल के चले जाते हैं, तो जनता पार्टी का स्प्लिट हो जाता है। लेकिन एक बार बोलते हैं ना फिर से रीओरिएंट करने की कोशिश करते हैं, तो इस बार उस जनता पार्टी की जगह क्या जनता दल बनाने का प्रयास किया जाता है। वीपी सिंह कुछ और रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज को अपने साथ लाके बोलते हैं कि अब हम लड़ के दिखाएंगे। और यहां पे जो जनता दल बन रहा था, तो ये जो जनता दल बन रहा था, तो this Janata Dal brought together a similar combination of political groups with strong support among OBCs. ठीक है, तो ऐसे ही कुछ पॉलिटिकल ग्रुप्स को एक साथ लाया गया। ठीक है, जिस और वो सारे पॉलिटिकल ग्रुप्स जो थे, तो मैंने बताया कि रीजनल पार्टीज ग्रो कर रही थी, तो ये सारे रीजनल लेवल पे अदर बैकवर्ड क्लासेस जो है उनका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेकर बैठी थी ये सारी parties under the umbrella of Janata Dal. समझ में आ रहा है? तो अच्छे से समझना कि पॉलिटिकल डेवलपमेंट जो हो रहा था लेट नाइनटीन एटीज में, जनता दल जो कि एक कह सकते हैं, जो उस समय की रूलिंग गवर्नमेंट थी किसकी, राजीव गांधी की। तो राजीव गांधी को एक टफ कह सकते हैं कंपटीशन देने के लिए वीपी सिंह मैदान में खड़े हुए थे और वीपी सिंह ने इस तरह से जनता दल जो बनाया, तो जनता दल जो था एक जनता दल और जनता दल के जो अलायंस थे, मतलब जो पूरा का पूरा ग्रुप बना था नेशनल फ्रंट वाला, उस नेशनल फ्रंट में आप क्या देखेंगे, they enjoyed a huge support among the OBCs. The decision of National Front government to implement the recommendation of Mandal Commission further helped in the shaping of politics of other backward classes. और सपोर्ट क्यों था पता है जनता दल को या फिर नेशनल फ्रंट को ओबीसीज का सपोर्ट क्यों था? क्योंकि इनका इलेक्शन प्रोपेगेंडा ये था, इन्होंने ये एक तरह से आइडिया बना लिया था क्या कि mandal commission की जो रिपोर्ट है, mandal commission की जो रिकमेंडेशन है, उस हिसाब से अदर बैकवर्ड क्लासेस को रिजर्वेशन देंगे अगर हम पावर में आते हैं तो। कौन? वीपी सिंह, जनता दल जो थी, या फिर कह सकते हैं कि जो नेशनल फ्रंट की गवर्नमेंट थी, नेशनल फ्रंट की गवर्नमेंट ने यहां पे कास्ट वाला कार्ड खेला। कास्ट वाला कार्ड ऐसे खेला कि अगर हम पावर में आ गए तो हम क्या कर देंगे, सपोर्ट दे देंगे, रिजर्वेशन दे देंगे। तो अब वो जो रिजर्वेशन दे देंगे वाली बात आई ना, तो उस रिजर्वेशन दे देंगे वाली बात से लोग खुश हुए। कौन? अदर बैकवर्ड क्लासेस। और इसी के चलते क्या है कि other backward classes were supporting national front, और साथ ही साथ क्या है, नेशनल फ्रंट पावर में आती है, पावर में आने के बाद में जब निर्णय ये ले लेती है वो कि mandal commission को हम क्या कर रहे हैं, इंप्लीमेंट कर रहे हैं, Mandal Implemented, तो दिस Mandal Implemented वाला जो पार्ट है ना, this will give rise to the other backward classes. इससे अदर बैकवर्ड क्लासेस को राइज मिलेगा। अब कहानी समझ में आई आपको, बड़ी पिक्चर समझ में आई, क्या है बड़ी पिक्चर? तो इस तरह से आपको क्या करना है, चीजों को कनेक्ट करके पढ़ना है। कुछ भी हवा में नहीं पढ़ोगे जब तक पिछले टॉपिक को अगले टॉपिक से जोड़ नहीं पा रहे हो, ट्रेन की पटरी किस तरफ जा रही है वो समझ नहीं पा रहे हो, तो फिर मत पढ़ना, ठीक है, तो फिर मत पढ़ना, जब कनेक्शन बैठे तभी पढ़ना। समझ में आया? तो Mandal Implemented क्या, किस कंटेक्स्ट में बताया जा रहा है? अब आपके मन में सवाल होगा, सर यहां तक कहानी समझ में आ गई, चलो क्या पॉलिटिकल डेवलपमेंट हो रहे थे और वो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स कैसे ओबीसी के राइज में मदद करेंगे? क्यों? क्योंकि जो नेशनल फ्रंट बना था, नेशनल फ्रंट कहीं ना कहीं कह सकते हैं सपोर्ट एंजॉय कर रहा था, और पावर में आने के बाद में उस नेशनल फ्रंट ने क्या वादा किया? वादा यह किया कि हम mandal commission की रिपोर्ट को इंप्लीमेंट करेंगे, मंडल रिकमेंडेशन जो है उन्हें इंप्लीमेंट करेंगे। अब आपके मन में जो सवाल होगा वो सवाल यही होगा कि मंडल रिकमेंडेशन है क्या, mandal commission क्या है, है ना? तो अभी के लिए हम टॉपिक को यहां पे क्या करते हैं, इस तरफ मोड़ देते हैं। mandal commission क्या है, mandal commission की रिकमेंडेशन क्या थी, ये सारी चीजें क्लियर हुआ। तो द mandal commission, अब mandal commission को समझो तो mandal commission का बैकग्राउंड ऐसा है कि जो ओबीसी है ना, other backward classes, other backward classes ऐसा थोड़ी ना कि नाइनटीन नाइंटीज में Emerge हुई एकदम से, कैटेगरी तो हमेशा से रही है, मतलब जो शेड्यूल ट्राइब भी नहीं, शेड्यूल कास्ट भी नहीं, जो सवर्ण की कैटेगरी में भी नहीं आते, सवर्ण की कैटेगरी मतलब क्या है, जो जनरल की कैटेगरी में भी नहीं आते। तो अब इन लोगों का यह ऑब्जेक्टिव था कि ये जो कैटेगरी है अदर बैकवर्ड क्लासेस की, इसका क्या, और ये कंट्री का एक मेजर पॉपुलेशन का शेयर होल्ड करती थी, ठीक है। तो अब क्या है यहाँ पे आप जैसे देखोगे कि रिजर्वेशन जो ओबीसी, ओबीसी के लिए था ना, वो एग्जिस्ट नहीं करता था नदर्न इंडिया में, सदर्न स्टेट्स में था 1960 से, क्योंकि सदर्न स्टेट की कुछ पार्टीज जो थी, तो सदर्न स्टेट की कुछ पार्टीज वहां पे कह सकते हैं स्टेट लेवल पे क्या है रिजर्वेशन दे चुकी थी, लेकिन but this policy was not operative in northern Indian states. और आपको एक चीज बता दूं कि Indian Politics जो है ना, Indian national politics is more और less govern through the central northern Hindi heartland states. Hindi heartland state जो है, तो नदर्न इंडिया जो है, ठीक है, उत्तर प्रदेश में पॉपुलेशन भी ज्यादा है, जैसे उत्तर प्रदेश, बिहार वगैरह, तो ये जो कुछ स्टेट्स है नॉर्थ इंडिया के, ये कहीं ना कहीं इंडियन नेशनल पॉलिटिक्स को बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस करते हैं। तो अब क्या है कि जब नदर्न स्टेट्स में ओबीसीज के लिए कोई रिजर्वेशन जैसा प्रोविजन था नहीं, तो इसके चलते क्या है, और सदर्न स्टेट्स में था, तो धीरे-धीरे कुछ पॉलिटिकल लीडर्स ने जो क्या है, जो ओबीसीज के लीडर्स थे एक्सक्लूसिवली, जो ओबीसी पॉलिटिक्स के साथ में ग्रो कर रहे थे, उन लोगों ने इसे मुद्दा बनाया, ठीक है। तो during the tenure of Janata Party, अब जैसे मैंने आपको बताया कि 1977 वाली जनता पार्टी, हाँ, तो जनता पार्टी में क्या देखने को मिलता है आपको कि जनता पार्टी, क्योंकि कांग्रेस अपना अदर बैकवर्ड क्लासेस के बीच का सपोर्ट खो चुकी थी, तो नॉन कांग्रेस पार्टीज के लिए वैक्यूम बना था, तो वो नॉन कांग्रेस पार्टी में जनता पार्टी थी। अब जनता पार्टी ने, जनता गवर्नमेंट जब बनती है 1977 में, तो जनता गवर्नमेंट ने क्या किया, उसने अदर बैकवर्ड क्लासेस को अपने लिए पॉलिटिकली मोबिलाइज करने के लिए Janata government demanded the reservation for backward caste in northern India and at the national level was strongly raised, ठीक है। तो अब नदर्न इंडिया में जब बात उठी, तो नदर्न इंडिया में बात उठना मतलब क्या है कि नेशनल लेवल पे बात उठने जैसा। तो यहां पे जनता गवर्नमेंट जो थी 1977 की, उसने ये डिमांड उठाई कि ओबीसी के लिए, अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए, अदर बैकवर्ड कास्ट्स के लिए क्या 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 दिया जाना चाहिए, नेशनल लेवल पे रिजर्वेशन दिया जाना चाहिए, ठीक है। ये मुद्दा उठाया। अब मुद्दा उठाया तो इस मुद्दे को पॉलिटिकली कह सकते हैं कि एक पॉलिटिकली पॉलिटिकल इशू बनाया गया, ठीक है। अब जैसे अगर आप यहां देखोगे तो कर्पूरी ठाकुर जो थे, ठीक है, कर्पूरी ठाकुर जो थे, आई गेस 1970 71 इंदिरा गांधी के टाइम पीरियड की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो उस टाइम पीरियड में एक बार चीफ मिनिस्टर बनते हैं, फिर बाद में भी चीफ मिनिस्टर बनते हैं, कहां के, बिहार के। तो कर्पूरी ठाकुर जो है, तो the then chief minister of Bihar was a pioneer in this direction. एक फॉर्मूला है, ठीक है, जब आप कास्ट मतलब कास्ट को पढ़ते हो ना ग्रेजुएशन लेवल पे, तब आप पढ़ोगे Karpoori Thakur formula. Karpoori Thakur formula is very well known for the sub division in OBC also. OBC के अंदर भी उन्होंने क्या किया, बिहार में उस समय पे उन्होंने बिहार में उस समय पे क्या है, ओबीसी के रिजर्वेशन के लिए और बढ़ चढ़ के काम किया, और ओबीसी के अंदर भी सब कैटेगरीज बनाई। तो इस तरह से क्या है, कर्पूरी ठाकुर जो थे, कर्पूरी ठाकुर उस समय के प्राइम चीफ मिनिस्टर थे, कहां के, बिहार के, फाइन। तो जब इन्होंने क्या बिहार में एक एक्सपेरिमेंट करके दिखाया, तो वही होता ना लाइफ में। देखो एक सीधी सी चीज बताता हूं मैं आपको, या तो आप एग्जांपल्स को फॉलो कर लेते हो कि हाँ किसी ने किया है हम भी वैसा कर सकते हैं, या तो आप एग्जांपल सेट कर देते हो, ठीक है। तो you have to decide what you are required to do, both the things are good, ठीक है, but you have to decide, कुछ तो करो। तो उसी तरह से क्या होता है कि कर्पूरी ठाकुर ने करके दिखा दिया कि अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए रिजर्वेशन के लाइन में नदर्न इंडियन स्टेट्स में ये ये किया जा सकता है, ठीक है। तो following this the central government appointed a commission in 1978 to look into the recommended to look into and recommend ways to improve the conditions of backward classes. अब समझना, तो अब क्या हो रहा है, जो डिमांड उठाई थी 1977 की जनता गवर्नमेंट ने, उस जनता गवर्नमेंट ने एक्सपेरिमेंट देखा कि कर्पूरी ठाकुर कुछ कर रहे हैं, ठीक है, तो उसी के चलते क्या होता है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी उन्होंने एक कमीशन अपॉइंट किया 1978 में। 1978 जनता पार्टी पावर में है, और जनता पार्टी पावर में है, जनता पार्टी चाहती ही थी कि अदर बैकवर्ड क्लासेस को रिजर्वेशन दिया जाए, तो उसके चलते क्या होता है 1978 में जैसे अगर आप देखोगे तो यहां पे क्या देखने को मिलता है आपको, यहां पे आपको यह देखने को मिलेगा कि एक कमीशन को अपॉइंट किया जाता है, बीपी मंडल, ठीक है। बीपी मंडल जो है तो बीपी मंडल के बारे में हम आगे पढ़ेंगे ये लोग, ठीक है। तो यहां पे जैसे आप देखोगे ना, बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल, ये खुद मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, ये खुद मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, जनता गवर्नमेंट में थे। तो आप जैसे आप देखेंगे तो बीपी मंडल जो थे, बीपी मंडल की अध्यक्षता में, उनकी लीडरशिप में एक, एक कमीशन बनाया जाता है। और कमीशन का काम क्या था कि जाओ जरा घूम के आओ, नहीं, कमीशन का काम यह था कि वो ये देखे कि किस तरह से बैकवर्ड क्लासेस की सिचुएशन को इंप्रूव किया जा सकता है, कि कुछ रिकमेंड करो आप कि क्या करें कि बैकवर्ड क्लासेस का इंप्रूवमेंट हो जाए, किसे बैकवर्ड क्लास माना जाए ये वो, ठीक है। तो देखो यहां पे समझना, 1978 में अपॉइंट किया गया था कमीशन, कमीशन ने अपना काम करना चालू किया, सारी चीजें सब कुछ चल रहा था, ठीक है। और ये पहली बार नहीं था कि बैकवर्ड क्लासेस के लिए कोई कमीशन अपॉइंट किया गया हो, ठीक। यहां पे जो mandal commission है इसे सेकंड बैकवर्ड क्लास कमीशन कहा जाता है। क्यों? क्योंकि फर्स्ट बैकवर्ड क्लास कमीशन बहुत पहले 1950s 60s में अपॉइंट किया गया था, काका केलकर कमीशन, ठीक है, काका केलकर कमीशन, बीपी मंडल नहीं है, काका केलकर कमीशन जो फर्स्ट बैकवर्ड क्लास कमीशन था, ठीक है। अब second, this was the second time since independence the government has appointed a कह सकते हैं अपॉइंटेड सच अ कमीशन, और इसी के चलते इसे क्या कहा गया है, सेकंड बैकवर्ड क्लास कमीशन कहा गया। Therefore this commission was officially known as second backward class commission, known as Mandal commission after the name of chairperson, ठीक है, बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल। तो बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल जो है बीपी मंडल, तो क्योंकि ये चेयरपर्सन थे इस कारण से क्या नाम दिया गया, बीपी मंडल नाम दिया गया। बीपी मंडल कौन है थोड़ा सा और समझ लेते हैं। तो member of parliament from Bihar from 1967 to 70, ठीक है, 1977 टू 79, तो यहां इतने समय तक क्या रहे ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहे बिहार से। Chaired the second backward class commission that recommended reservation for other backward classes. A socialist leader from Bihar, chief minister of Bihar for just a month and half in 1968. ये जो उथल पुथल चलती रहती है रीजनल पॉलिटिक्स, ठीक है, स्टेट पॉलिटिक्स, तो उसमें डेढ़ महीने के लिए चीफ मिनिस्टर भी रहे बीपी मंडल, ये बहुत कम बच्चों को पता रहता है, ठीक है। Join the Janata party 1977, Janata party को सपोर्ट दिया, जनता पार्टी को सपोर्ट देने के बाद में इन्होंने पहली नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट बनाई थी, उसमें पार्टिसिपेट भी किया, और बाद में जनता पार्टी जो कमीशन बनाती है उस कमीशन में इन्हें चेयरपर्सन भी बनाती है, ठीक है, इतनी चीज समझ में आई, उन्हें चेयरपर्सन भी बनाती है। तो इस तरह से क्या है, अब आपको इतना क्लियर हो गया ना। देखो एक बार फिर से मैं आपको पीछे रिकॉल करवा देता हूं, किधर से यहां से रिकॉल करवाता हूं। अब आपको यह देखना है Mandal’ Implemented, तो mandal commission का इंप्लीमेंटेशन कहीं ना कहीं पॉलिटिकली जो बैकवर्ड क्लासेस हैं, ओबीसी जो हैं, उन लोगों के राइज में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। देखो रीजनल पार्टीज थी तो वो पॉलिटिकल डेवलपमेंट हो रहा था, तो रीजनल पार्टीज ने आ, अदर बैकवर्ड क्लासेस के एम्पावरमेंट का मुद्दा बनाया, ठीक है, और वो मुद्दा क्यों बनाया, तो वो मुद्दा आपको यहां देखने को मिलेगा। नेशनल फ्रंट में रिजर्वेशन की बात की गई, नेशनल फ्रंट की गवर्नमेंट ने रिजर्वेशन की बात की गई, रिजर्वेशन की बात की गई और इंप्लीमेंट किया mandal commission को। तो mandal commission क्या है वो मैंने आपको बताया बैकग्राउंड की mandal commission क्या है। तो अदर बैकवर्ड क्लासेस के इंप्रूवमेंट के लिए क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि एक कमीशन अपॉइंट किया जाए। वो कमीशन किसकी अध्यक्षता में अपॉइंट किया जाता है, बीपी मंडल की अध्यक्षता में। तो mandal commission को सेकंड बैकवर्ड क्लास कमीशन क्यों कहा जाता है, बीपी मंडल क्यों कहा जाता है, कौन थे बीपी मंडल, ये सारी चीजें समझ में आ गई यहां तक। अब देखो क्या होता है, तो ऑब्जेक्टिव क्या था mandal commission का, सिंपल ये पता करना कि इन्वेस्टिगेट करो और या जानकारी करो कि अदर बैकवर्ड क्लासेस में कौन कौन आएंगे और उनका इंप्रूवमेंट कैसे हो सकता है, ये ऑब्जेक्टिव था। तो ऑब्जेक्टिव क्या था mandal commission का, to set up and investigate, ठीक है, to set up investigate the extent of educational and social backwardness among various sections of Indian society and recommend ways to identify these backward classes, ठीक है। तो यहां पे आपको समझना होगा क्या था ऑब्जेक्टिव, कि वो इन्वेस्टिगेट करे कि किस तरह से सोशल बैकवर्ड क्लासेस जो है उन्हें हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, अलग-अलग सेक्शंस को, उन्हें कैसे अपलिफ्ट किया जा सकता है। It was also expected to give recommendations on the ways in which backwardness could be ended. वो बैकवर्ड क्लासेस हैं तो उन बैकवर्ड क्लासेस की बैकवर्डनेस को खत्म कैसे किया जाए, ठीक है, उस पर रिकमेंडेशन दो। ये आइडिया पिच किया गया था mandal commission की तरफ से, ठीक है, ये आइडिया मतलब mandal commission से ये एक्सपेक्ट किया गया था, ये ऑब्जेक्टिव थे कि mandal commission क्यों बनाया जाए। सबसे पहले देखो तो सही कि कौन बैकवर्ड क्लासेस के हकदार हैं, ठीक है, और दूसरी चीज अगर कोई बैकवर्ड क्लासेस में है तो उन्हें बैकवर्ड से फॉरवर्ड कैसे बनाया जाए, ठीक है। The commission gave its recommendation in 1980। Commission ने तेजी से काम किया, 17 जैसे आप देखोगे 1978 में अपॉइंट किया तो 1980 में अपनी रिकमेंडेशन दे दी। अब रिकमेंडेशन क्या दी, देखो यहां पे पॉलिटिकल डेवलपमेंट को समझते चलना। जनता गवर्नमेंट जो थी, जनता पार्टी जो थी, जनता पार्टी ने ज्यादा इंटरेस्ट दिखाया था, लेकिन 1980 आते आते जनता पार्टी जा चुकी थी, बाय, ठीक है। तो अब क्या है, अब बचा क्या, अब बचा आपके पास ये था कि अब कांग्रेस आ गई पावर में, तो Congress again, Congress will not be so enthusiastic in implementing the report given by the Mandal commission. तो mandal commission की रिपोर्ट को उठा के ताक पर रख दिया गया था फिर थोड़े समय के लिए, ठीक है, क्यों? क्योंकि कांग्रेस का पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन का तरीका अलग था। जो रीजनल पार्टीज Emerge हो रही थी, जो कह सकते हैं कि अदर बैकवर्ड क्लासेस के को ज्यादा बेहतर रिप्रेजेंट कर रही थी, जो पार्टीज चाहेगी कि mandal commission के रिपोर्ट का क्या हो, इंप्लीमेंटेशन हो। तो इस तरह से आपको पॉलिटिकली, मतलब political science के स्टूडेंट हो ना, तो वो पैरेलल अंडर करंट जो है उन्हें समझते चलना। तो नाइनटीन, 1980 में ही रिकमेंडेशन आ गया था, लेकिन इंप्लीमेंट क्यों नहीं किया पता है? इंप्लीमेंट इसीलिए नहीं किया क्योंकि सरकारें बदल गई, सरकारें बदल जाती है तो पूरी पॉलिसीज बदल जाती है। डेमोक्रेसी में एक यही नुकसान है कि लॉन्ग टर्म विजन नहीं बन पाता। क्यों? क्योंकि शॉर्ट टर्म में जब गवर्नमेंट चेंज होती है पांच साल में, पांच साल में, दो साल में, चार साल में, ठीक है, तो उस कारण से क्या है, कोई बड़ा विजन लॉन्ग टर्म डिसीजन नहीं लिया जा सकता है। समझ में आ रही है चीजें? तो इस तरह से Mandal Implemented की कहानी में आपको ये समझ में आया ऑब्जेक्टिव क्या था mandal commission का, क्यों अपॉइंट किया गया, उसने रिकमेंडेशन भी दी। क्या रिकमेंडेशन दी देखो, तो रिकमेंडेशन ऑफ mandal commission पे क्वेश्चन बन जाता है। क्वेश्चन कहीं से भी बने, मैं आपको हर टॉपिक बहुत अच्छे से बताते चल रहा हूं, हर एक स्लाइड पे एक जो हेडिंग रहती है वो आपको एक क्वेश्चन के रूप में समझ में आती है, तो नोट्स डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो अब जैसे आप यहां देखोगे तो रिकमेंडेशन ऑफ mandal commission में क्या आएगा कि the commission advised that backward classes should be understood to mean backward caste, ठीक है। तो यहां पे कमीशन क्या एडवाइस करता है, backward classes should be understood to mean backward caste, ठीक है। जो क्लासेस की बात करो तो उसमें जितनी भी बैकवर्ड कास्ट है ना, जो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के अलावा जो पिछड़ी जातियां हैं, ठीक है, जो पिछड़ी जातियां में जिसमें क्या आ जाएगा, तो जैसे अगर आप देखेंगे अब क्या हो रहा है कि जो आ, क्या कह सकते हैं, फॉर एग्जांपल यादव हो गए, यादव ऑफ उत्तर प्रदेश जैसे हैं, तो वो क्या है, वो शेड्यूल कास्ट में भी नहीं है, शेड्यूल ट्राइब में भी नहीं है, जनरल कैटेगरी में नहीं है, लेकिन वो क्या है, पिछड़ा वर्ग में आ जाता है, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो जाता है कि कमीशन एडवाइस कि backward classes should be understood to mean backward caste, since many caste other than scheduled caste were also treated as low in the caste hierarchy. तो जो कास्ट हायरार्की में आप देखेंगे तो जो शेड्यूल कास्ट के लोग हैं, ठीक है, जो शेड्यूल कास्ट है, सो कॉल्ड शेड्यूल कास्ट है, जिसको लोग लो कास्ट मान के चलते हैं, तो वो लो कास्ट के अलावा भी कुछ ऐसी कास्ट है जो पीछे पीछे रह गई है, पिछड़ा वर्ग है, और जिन्हें क्या करना पड़ता है, जिन्हें एक तरह से क्या, जिन्हें मतलब सोसाइटी में क्या है, जो कास्ट हायरार्की है तो उसमें जो अपर कास्ट के लोग हैं वो उन्हें लो कंसिडर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे बार्बर्स हो गए, ठीक है, तो जो बाल काटते हैं तो नाई जो कहा जाता है ना, तो उन्हें क्या कंसिडर किया जाता है, उन्हें एक तरह से जैसे कहा जाए तो कास्ट हायरार्की में लोअर कास्ट पे कंसिडर किया जाता है। तो mandal commission का यह कहना था कि लोअर क्लास, ये जो बैकवर्ड क्लासेस है, तो इस बैकवर्ड बैकवर्ड क्लासेस वाले वर्ड को बैकवर्ड कास्ट की तरह कंसीडर किया जाए, जिसमें क्या हो कि शेड्यूल कास्ट हो गया, ठीक है, जिसमें जैसे अगर आप देखेंगे तो कास्ट हायरार्की में और जो पिछड़े वर्ग की और जो जातियां हैं जिन्हें, जो सो कॉल्ड पिछड़े वर्ग की जातियां हैं जिन्हें समाज में क्या है कास्ट हायरार्की के हिसाब से नीचे माना जाता है, उन सबको क्या करने की जरूरत है, रिजर्वेशन देने की जरूरत है, दे आर आल्सो डिप्राइव्ड। तो ये एक तरह से कहीं ना कहीं रिकमेंडेशन निकल के आया। The commission did a survey and found that these backward caste had a very low presence in both educational institution and employment in public services. तो कमीशन अपने इन्वेस्टिगेशन में, अपने सर्वे में क्या पाता है कि ये जो क्लासेस है ना, इन क्लासेस का, ठीक है, ये जो कास्ट है ना, ये जो क्लास कह लो या कास्ट कह लो एक चीज है, तो ये जो सारी क्लासेस हैं, ये जो सारी कास्ट है, इन कास्ट का लो रिप्रेजेंटेशन है एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में और गवर्नमेंट जॉब्स में, पब्लिक सर्विसेज में। तो इसके चलते इनका मतलब आपने क्या कर लिया, डायग्नोस कर लिया कि परेशानी क्या है, तो परेशानी आपको पता चलेगी तो आप उसी का समाधान दे दोगे। तो उन्होंने ये कहा, therefore Mandal commission recommended reserving 27% of seats in educational institutions and government jobs for these groups, ठीक है। तो mandal commission ने क्या रिकमेंड किया कि 27% जॉब्स जो है वो रिजर्व कर दी जाना चाहिए, किसके लिए, socially and educationally backward classes, other backward classes इन्हें कहा जाएगा, ओबीसीज के लिए 27% जॉब्स रिजर्व कर दी जाए। उसी के साथ साथ the Mandal commission also made many other recommendations like land reform to improve the condition of the OBCs. सिर्फ रिजर्वेशन की बात नहीं करी थी, देखो चीजों को समझना आप, क्या रहता है ना पॉलिटिक्स में, यही तो मजा है या फिर यही तो सजा है कि चीजों को बहुत तोड़ा मरोड़ा जाता है। mandal commission का ऑब्जेक्टिव सिर्फ ये नहीं था कि रिजर्वेशन दे दो, ठीक है, mandal commission का ऑब्जेक्टिव ये था कि पता करो कि कौन अदर बैकवर्ड क्लासेस में आते हैं, उनका कैसे इंप्रूवमेंट किया जा सकता है। तो जो रिकमेंडेशन दी जाती है mandal commission के द्वारा, तो रिकमेंडेशन बहुत सही थी, क्या कि कास्ट जो है तो कास्ट हायरार्की में सिर्फ शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब ही नीचे नहीं है, जो बीस्ट की कास्ट है वो भी सफर करती है, तो उन्हें भी रिजर्वेशन देने की जरूरत है, ठीक है। रिजर्वेशन देने की जरूरत है तो आप रिजर्वेशन आप दोगे तो सिर्फ रिजर्वेशन से काम नहीं होगा, आपको उन्होंने और भी क्या कह सकते हैं रिकमेंडेशन दी थी। क्या दी थी, जैसे बोला था लैंड रिफॉर्म लाओ, ठीक है, जमीन मिले, जमीन मिले इससे क्या होगा कि जो अपर कास्ट के लोग हायरार्की बना के बैठे हैं किस तरह से, फॉर एग्जाम्पल बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स वगैरह जो हुआ करते थे, तो उनसे जमीन लेके भी दी जाए। लेकिन क्या होता है इससे ज्यादा पॉलिटिकल, मतलब ये लैंड रिडिस्ट्रीब्यूशन लैंड रिफॉर्म में क्या होगा, रेजिस्टेंस भी आएगा, आप प्रॉपर्टी छुड़ा रहे हो किसी की तो अपर कास्ट आपसे नाराज हो जाएगी, तो इसके चलते क्या है पॉलिटिशियंस ने ऐसे रिकमेंडेशंस पे तो ध्यान नहीं दिया, ठीक है, ऐसे रिकमेंडेशन पे ध्यान नहीं दिया, लेकिन उन्होंने ये देखा कि हमारी पार्टी को छवि किससे मिल सकती है कि हम रिजर्वेशन देंगे अगर पावर में आते हैं तो पावर में आने का मौका मिल जाएगा, हम किसी को एलिनिएट भी नहीं करेंगे अपर कास्ट वगैरह को। लेकिन ऐसा होता नहीं है, ठीक है, जब ओबीसीज वगैरह को रिजर्वेशन मिलता है तो अपर कास्ट के लोग एलिनिएट हो जाते हैं और फिर देखने को मिलता है आपको कंट्री में वायलेंट क्लैशेस देखने को मिलते हैं, ठीक है, अभी आगे बताऊंगा मैं और आपको। तो इस तरह से ये समझ में आया कि रिकमेंडेशन क्या थी। सिंपल टू द पॉइंट अगर बात करें तो these were the recommendations given by the Mandal commission. Mandal commission क्या था, क्यों अपॉइंट किया गया, किस ऑब्जेक्टिव के साथ में, अपॉइंटमेंट के बाद में उसने क्या अपनी रिकमेंडेशन दी, वो इतना हो गया। अब इसके बाद में इंप्लीमेंटेशन की जब बात आती ना, तो अगस्त 1990, 89 में सरकार बनती है किसकी, वीपी सिंह की, और उन्होंने बोला कि हम तो mandal commission की रिपोर्ट जो है, रिकमेंडेशन जो है उसे इंप्लीमेंट करेंगे, Mandal Implemented, और इंप्लीमेंट कर भी दी। तो अगस्त 1990 में क्या होता है, एक ऑफिस मेमोरेंडम पास किया जाता है, एक ऑर्डर पास किया जाता है, जिसके चलते नेशनल फ्रंट जो है decided to implement one of the recommendation, one of the recommendation, और वो क्या थी, वो यही थी कि रिजर्वेशन जो है, reservation for OBCs in in jobs in central government and its undertakings. तो जॉब्स और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस दोनों ही जगह हम क्या कर रहे हैं, अदर बैकवर्ड क्लासेस को रिजर्वेशन दे रहे हैं। ये निर्णय ले लिया किसने, आ, ये निर्णय ले लिया नेशनल फ्रंट की गवर्नमेंट ने, वीपी सिंह के अंडर वाली जो गवर्नमेंट थी उसने। फाइन, तो ये जब निर्णय लिया गया तो this sparked agitation and violent protest throughout the country, specifically in northern India. अब नदर्न इंडिया में जब इस तरह से रिजर्वेशन दिया गया तो जिन्हें मिला वो खुश थे, जिन्हें नहीं मिला वो नाखुश थे, और इसी के चलते क्या है कि दोनों ग्रुप्स कंफ्लिक्ट्स में उतर आए, एक दूसरे के आमने सामने उतर आए, ठीक है, प्रोटेस्ट, चक्का जाम, स्ट्राइक्स, ये सारी चीजें 1990s में देखने को मिल रही थी। तो अब अब आ जाओ जरा कहानी में वापस, वही वाली कहानी कौन सी, recent development in Indian politics. तो Indian Politics में क्या डेवलपमेंट हो रहे हैं, ये डेवलपमेंट हो रहे हैं कि एक तो कोलिजन गवर्नमेंट का एरा था, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं थी, इसको जोड़ के उसको जोड़ के बनाई थी सरकारें, और ऊपर से क्या हो रहा था, ऊपर से समस्या ये जा रही थी किस तरह से जब रिजर्वेशन की बात आई तो देश भी विभाजित हो रहा था, ठीक है। तो आपको क्या देखने को मिलता है, this sparked agitation and violent protest in the country, decision was challenge in Supreme Court. और ये जो वीपी सिंह का या फिर नेशनल फ्रंट का डिसीजन था, इस डिसीजन को क्या कर दिया, इस डिसीजन को चैलेंज किया गया सुप्रीम कोर्ट में कि ऐसा रिजर्वेशन नहीं दे सकते हो, सबको रिजर्वेशन दे दोगे तो जनरल कैटेगरी का क्या होगा, ठीक है। और इसी के चलते क्या है, फेमस इंदिरा साहनी केस जो है वो आपको देखने को मिलता है। तो Indira Sawhney versus Union of India, ये जो केस था, अब इस केस में क्या होता है, ये केस देखो, अब ऐसी छोटी छोटी चीजें ध्यान रखना जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं आपको यही कि रिजर्वेशन जो है, रिजर्वेशन ओबीसी रिजर्वेशन से के कंटेक्स्ट में कौन सा केस इंपॉर्टेंट है, तो Indira Sawhney versus Union of India case important है। फाइन, तो the Supreme Court gave a ruling
Upholding the decision of the government. Supreme Court ने क्या बोला कि गवर्नमेंट ने कुछ गलत नहीं किया, सही किया गवर्नमेंट ने। लेकिन सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे ये भी बोलता है कि आप अदर बैकवर्ड क्लासेस में, मतलब मैं आपको आउट ऑफ द कंटेक्स्ट जाके बता रहा हूँ कि अदर बैकवर्ड क्लासेस में आप वो जो creamy layer non creamy layer वाला कंसेप्ट है उसे लेके आओ, अदर बैकवर्ड क्लासेस में सबको मत दो रिजर्वेशन, ठीक है। तो रिजर्वेशन का निर्णय गलत नहीं है, सुप्रीम कोर्ट ने यह डिक्लेयर कर दिया। और नवंबर 1992 में there were some differences among the political parties about the manner of implementation of this decision. और इसी के चलते क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने भी ये बोला कि आप इसमें जैसे एक ऑर्डर फिर से पास किया जाता है 1993 में, ठीक है, जिसमें क्या किया जाता है, जिसमें ओबीसी का जो रिजर्वेशन है उसको creamy layer non creamy layer के बेसिस पे डिफाइन किया जाता है। तो अब आपको यहां समझना होगा कि mandal commission क्या हुआ, mandal commission की रिपोर्ट क्या आई, रिपोर्ट के आने के बाद में उसका इंप्लीमेंटेशन जो हुआ, तो इंप्लीमेंटेशन में चैलेंजेस क्या है, केस हुआ, केस में सुप्रीम कोर्ट ने कैसे रिजॉल्व करा, रिजॉल्व कर दिया। अब आप जैसे देखेंगे ना, तो फॉर एग्जांपल वीपी सिंह की गवर्नमेंट इंप्लीमेंट करेगी डिसीजन को, तो अपोजिशन में जो होंगे, जैसे कांग्रेस थी, कांग्रेस उस चीज को अपोज करेगी, लेकिन जब कांग्रेस पावर में आएगी ना तो कांग्रेस अगेन क्या करेगी, उस निर्णय को सही बताएगी। तो there were some differences among political parties about the manner of implementation of this this decision, but now the policy of reservation for OBCs has support of all major political parties of the country. ठीक है, अब कुछ बच्चे पूछते हैं यहाँ पे, पता है, एक बात बता दूं मैं आपको कि सर ये रिजर्वेशन खत्म क्यों नहीं कर देते, इतनी लड़ाई इतनी लड़ाई, लेकिन ये है ना, जो खत्म करेगा वो खत्म हो जाएगा, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी रिस्क क्यों ले। ठीक है, अब दिखती बात है कि आप क्या कर रहे हैं, जैसे रिजर्वेशन दे के आप अपीस कर सकते हो किसी को, आप जिसे रिजर्वेशन दोगे आपको उस ग्रुप का सपोर्ट मिल जाएगा, लेकिन अगर आपने रिजर्वेशन खत्म कर दिया ना तो आपको उस ग्रुप का सपोर्ट पूरी तरह से खत्म होना यह भी तय है, यह भी तय है। तो इसके चलते क्या है, now the policy of reservation for OBCs has support of all major political parties of the country. तो हर पॉलिटिकल पार्टी जो ओबीसी के रिजर्वेशन को सपोर्ट करती है, ठीक है। एट टाइम्स जैसे अगर आप अभी देखेंगे रिसेंटली क्या है कि ईडब्ल्यूएस इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए रिजर्वेशन लाए गए, तो अब क्या इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए रिजर्वेशन लाना है, आप कह सकते हो कि हाँ ये रिजर्वेशन का थोड़ा सही मापदंड हो सकता है, लेकिन रिजर्वेशन खत्म कर देना प्रैक्टिकली क्या है पॉलिटिकल पार्टीज के लिए बहुत सुसाइडल रहेगा, तो वो वहां पे कोई बहुत बोल्ड डिसीजन ले सके ऐसी पॉलिटिकल पार्टी होना चाहिए। ठीक है, तो Mandal commission recommendation implemented and political mobilisation. अब आप वापस आ जाओ टॉपिक पे, जो हमने टॉपिक यहां छोड़ा था ना कि किस तरह से राइज हो रहा है। ठीक है, राइज कैसे हुआ Mandal Implemented से, Mandal Implemented से पॉलिटिकल पार्टीज का राइज कैसे हुआ। तो मैंने आपको दोनों टॉपिक mandal commission और Mandal Implemented एक साथ जोड़ के समझा दिए हैं। तो अब अगर Mandal Implemented से आप देखें कि how the political rise of other backward classes is associated, तो mandal commission रिकमेंडेशन और उस रिकमेंडेशन का इंप्लीमेंटेशन हुआ और इंप्लीमेंटेशन से जब पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन स्टार्ट हुआ तो नेशनल लेवल पे डिबेट्स होने लगी, ठीक है, अगेंस्ट और फॉर रिजर्वेशन। कुछ लोग सपोर्ट करते थे कि रिजर्वेशन वेल एंड गुड, कुछ लोग प्रोटेस्ट करते थे कि रिजर्वेशन गलत है, और जो प्रोटेस्ट करते थे उन्होंने केस भी किया, ठीक है, ये सारा सब कुछ हो रहा था। अब ये जो पूरा कह सकते हैं क्या चल रहा था, पूरा ये जो नाच गाना चल रहा था एक तरह से कि कोई हाँ बोल रहा है, कोई ना बोल रहा है, कोई सपोर्ट कर रहा है, कोई अपोज कर रहा है, ठीक है, इसके चलते क्या हो रहा है, इसके चलते एक जो कंसेंसस लोगों के अंदर डेवलप हुई वो क्या हो गया कि दिस मेड, ठीक है, this national level debate Made people from the OBC community more aware of their identity. लोगों को समझ में आया यार अपन तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हमारे वोट बैंक के लिए, हमारे वोट बैंक के लिए पॉलिटिकल पार्टीज कितने बड़ा बड़ा निर्णय ला रही है। तो इससे क्या है, अदर बैकवर्ड कम्युनिटीज जो है, ठीक है, अदर बैकवर्ड क्लासेस वाली जो कम्युनिटीज हैं, ठीक है, तो वो ग्रुप्स को समझ में आया कि they are politically very important, ठीक है, पॉलिटिकली वेरी इंपॉर्टेंट क्यों, क्योंकि एक बड़ा सेक्शन ऑफ पॉपुलेशन जो है ना वो ओबीसीज की कैटेगरी में आता है। तो इसके चलते क्या हुआ, इसके चलते OBCs became aware of their identity, it helped those who wanted to mobilise these groups in politics. और फिर क्या होता है, वो लीडर्स जो ओबीसीज की बात करने लगे तो उन लीडर्स को भी अपना क्या मिल गया, एक अलग सपोर्ट बेस, एक अलग फैन फॉलोइंग मिल गई, ठीक है। फिर क्या है, this period saw the emergence of many parties that sought better opportunities for OBCs in education and employment and also raised the question of the share of power enjoyed by the OBCs, ठीक है। तो अब ये क्या है, अब ये पीरियड में जब OBCs पॉलिटिकली क्या होने लगे, हाईलाइट होने लगे, पॉलिटिकल लीडर्स उन्हें मोबिलाइज करने लगे, तो इसके चलते क्या होता है, आप बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज का इमरजेंस देखेंगे जो क्या बात करने लगी कि ओबीसीज के लिए बेटर अपॉर्चुनिटीज एजुकेशन में, एम्प्लॉयमेंट में इंश्योर किया जाए। वो इस मुद्दे को उठाने लगी क्या कि, अ, जो पावर है वो एंजॉय की जाना चाहिए ओबीसीज के द्वारा, क्योंकि वो एक मेजर सेक्शन है, ठीक है। तो ओबीसीज को क्या किया जा रहा है यहाँ पे, पॉलिटिसाइज किया जा रहा है, पॉलिटिसाइजेशन ऑफ कास्ट देखने को मिल रहा है। These parties claimed that since OBCs constituted a large segment of Indian society, it was only democratic that the OBC should get adequate representation in administration and have their due share of political power. तो सिंपल सी चीज है कि इस तरह से क्या है, mandal commission के रिकमेंडेशन के बाद में, mandal commission के इंप्लीमेंटेशन पे आप क्या देख रहे हैं कि ग्रुप जो था, अदर बैकवर्ड क्लासेस की कम्युनिटीज जो थी वो अवेयर हो गई, पॉलिटिकल पार्टीज अवेयर हो गई, और पॉलिटिकल पार्टीज और लीडर्स ने क्या करना स्टार्ट कर दिया, आवाज उठाना स्टार्ट कर दिया ओबीसीज के लिए। और इसी के चलते हमने जो टॉपिक, पिछला टॉपिक पढ़ा था ब्रॉड हेडिंग क्या, कि political rise of other backward classes आपको ऐसे देखने को मिलेगा, ठीक है। अब इसमें पॉलिटिकल फॉलआउट्स में आप और अगला टॉपिक जो पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे कि किस तरह से कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स जब होना स्टार्ट होती है तो क्या होता है, सिर्फ ओबीसीज ही नहीं, दूसरी भी जो कास्ट है, तो जैसे शेड्यूल कास्ट है, शेड्यूल ट्राइब है, ठीक है, तो वो सारा सब कुछ समाजवादी पार्टी के राइज के बारे में आपको कुछ, समाजवादी पार्टी जो है, बहुजन समाज पार्टी जो है, इनके बारे में आपको आइडिया बताया गया है नेक्स्ट टॉपिक में, पॉलिटिकल फॉलआउट्स में, जो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। समझ में आया? तो जैसे ये जो पॉइंट है ना कि these parties claimed that since OBC constituted, तो इसमें उस, उस टाइम पीरियड में नाइनटीन नाइंटीज़, नाइनटीन सेवेंटीज़, एटीज़, उसी टाइम पीरियड से आप देखेंगे तो समाजवादी पार्टी की बात की मैंने, ठीक है, बहुजन समाज पार्टी, कांसीराम, कांसीराम हो गए, मुलायम यादव हो गए, ठीक है, मुलायम सिंह हो गए, तो ये लीडर्स और ये पॉलिटिकल पार्टीज जो है रीजनल लेवल पे Emerge होने लगी। और इन पॉलिटिकल पार्टीज का इमरजेंस मतलब क्या है, political rise of other backward classes है। समझ में आया ये? तो this was the story about Mandal implemented. I hope आपको एक ब्रॉड कंसेंसस जो है वो यहाँ पे क्लियर हुआ है, एक पिक्चर, बड़ी पिक्चर समझ में आई है। नेक्स्ट टॉपिक पॉलिटिकल फॉलआउट्स वाला है, जिसमें हम और इन पार्टीज के बारे में पढ़ेंगे। अ, तब तक के लिए stay connected, keep learning, signing off with this together we can, we will. Thank you, thank you very much.